सो जय हिंद everyone, my name is Arun Singh Tomar और आप हैं Defense Ustaad के यूट्यूब चैनल पे। और आज हम एसएसबी के एक दूसरा टॉपिक कवर करने जा रहे हैं। ये टॉपिक हमारा रिलेटेड है Academics से, ठीक है। हमें बेसिकली यही समझना है कि Academics की इम्पोर्टेंस एसएसबी में क्या होती है, या फिर इसको हम एक अल्टरनेट नाम भी दे सकते हैं, that is pro आपको बनना है उस स्ट्रीम का जिसकी आप पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। ये बेसिक का कंसेप्ट है, इसके पीछे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 15 से 20 मिनट्स का एक्सप्लेनेशन है। मैं आपको बताऊंगा कि भाई Academics की इंपॉर्टेंस एसएसबी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों है, या फिर जिस स्ट्रीम की आपने पढ़ाई की है उसकी जानकारी, उसके बेसिक्स क्लियर रहना आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चाहे आप नॉन टेक्निकल एंट्री से जा रहे हो, चाहे आप एनसीसी एंट्री से जा रहे हो, या फिर हो सकता है कि आप टेक्निकल एंट्री से जा रहे हो तो भी, ठीक है। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि ये जो Academics वाला पार्ट है इसकी एसएसबी के हिसाब से क्या इम्पोर्टेंस आ जाती है ना। कई लोग बोलते हैं भाई कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं होती, या फिर एग्जैक्टली इसका मतलब क्या होता है। जब आपसे piq form में बहुत सारी डिटेल्स पूछी जाती हैं तो इस Academics के बारे में क्यों पूछा जाता है, जबकि आपको पता है कि CDS जैसी एंट्री हो गई, वहाँ पे कोई हमारा ऐसे लोएस्ट मार्क वाला कोई सिस्टम नहीं है, मतलब आपके सारे सब्जेक्ट्स क्लियर होने चाहिए, है ना, उतना चाहिए होता है। यूपीएससी को 60% 70% ऐसा कुछ नहीं चाहिए होता है। एनडीए में भी मेरे ख्याल से ऐसा होता है। और बाकी अगर बात की जाए एफकैट वगैरह की तो उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो अलग है, लेकिन हम इन एग्जाम्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका सीधा सा मतलब क्या निकलता है, इसका सीधा सा मतलब ये निकलता है कि आपको जिस स्ट्रीम में आप पढ़ाई कर रहे हैं उसमें आपको प्रो होना है। प्रो होने का ये मतलब नहीं कि भाई आपको टॉपर होना है, नहीं। प्रो होने का सीधा सा मतलब है कि आपके जो बेसिक्स है वो क्लियर होने चाहिए। अब बेसिक्स क्लियर है, इसका क्या सेंस बनता है तो मैं आगे बताऊँ। सबसे पहले क्या है भाई, आपको जो है अपने piq form का जो पर्सपेक्टिव है, मैं आपको पीआईक्यू के पर्सपेक्टिव से चीज़ों को बता देता हूँ कि भाई पीआईक्यू के पर्सपेक्टिव से क्या इंपॉर्टेंस होता है। तो देखो आपको पता है कॉलम नंबर 7 आता है पीआईक्यू में, इसमें आपका एजुकेशनल रिकॉर्ड मांगा जाता है, यानी कि मैट्रिकुलेशन और उससे बराबर के जो इक्विवेलेंट एग्जाम होते हैं उसके बारे में। जैसे कि सबसे पहले तो आपकी क्लास टेंथ का आ गया, मैट्रिक का आ गया, आपका जो इंस्टीट्यूट है जैसे कि मेरा एपीएस ग्वालियर था, ठीक है। उसके बाद कौन सी यूनिवर्सिटी का बोर्ड था, तो भाई सीबीएसई था, आ, वर्ष था 2009, ठीक है। मार्क्स आए थे 86%, medium English and I was a day scholar, ठीक है।
उसके बाद टेन प्लस टू का देखा जाए तो के बी थ्री ग्वालियर आ जाता है, ग्रेजुएशन का I T M Gwalior आ जाता है, पोस्ट ग्रेजुएशन का एम बी ए आ जाता है बिट्स पिलानी, लेकिन ये कभी मतलब कि मुझे भरने का मौका बस एक ही बार मिला था लास्ट वाले ई एफ एस बी में, ठीक है। तो ये भी सी बी एस ई हो जाता है, ये जो है आपका बोर्ड या यूनिवर्सिटी आर जी पी भी हो जाती है, और इसका तो सेम बिट्स पिलानी ही रहेगा। इसका था टू ज़ीरो वन वन, इसका था ट्वेंटी सिक्सटीन, इसका था ट्वेंटी ट्वेंटी वन, एंड uh, इसके मार्क्स थे सेवेंटी वन, इसमें थे कितने थे भाई सिक्सटी नाइन थे शायद, हाँ सिक्सटी नाइन थे, और पीजी में मेरे ख्याल से फिफ्टी समथिंग थे, नहीं इसमें भी मेरे सिक्सटी फाइव थे, ठीक है। इंग्लिश इंग्लिश इंग्लिश, यहाँ पर डे स्कॉलर, यहाँ पर भी डे स्कॉलर, और यहाँ पर जो था, यहाँ पर जो था बॉर्डर था, यानी कि हॉस्टल में रहता। आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट की बात करें तो भाई इसमें अचीवमेंट मेरा आ जाता है I was vice house captain, मतलब यहाँ एकेडमिक्स ही पूछी जा रही है ना, हाँ तो एकेडमिक्स भाई वो सब तुम्हारा को करिकुलर में आएगा। एकेडमिक्स के बेसिस पे देखा जाए तो फिर मैं कह सकता हूँ कि मैंने स्कूल जो है वो टॉप किया था इंग्लिश एंड हिंदी में, I was topper of the school, maximum marks मैंने स्कोर किए थे। टेन प्लस टू की बात की जाए तो फिर यहाँ पर मैं हाउस कैप्टन जो हूँ वो आ जाता हूँ, ठीक है। लेकिन अगेन ये भी वही फिर हमारा दूसरी चीज़ में आएगा, अदरवाइज यहाँ पर कुछ ऐसा पर्टिकुलर अचीवमेंट नहीं रहा था मेरा। ग्रेजुएशन की बात की जाए तो ग्रेजुएशन में भी ऐसा कुछ अचीवमेंट नहीं रहा फ्रेंकली। पीजी में भाई मैं जो हूँ वो एस यू का मेंबर था, यानी कि हॉस्टल रिप्रेजेंटेटिव था, तो उसको मैं यहाँ पर शायद मेंशन कर सकता हूँ, या फिर स्टूडेंट यूनियन जो वाला जो फैक्टर है वो यहाँ पे मेंशन कर सकता हूँ, ठीक है। अब भाई इनसे क्या क्या इन्फॉर्मेशन डिराइव होकर आती है वो मैं आपको बता देता हूँ कि भाई टेंथ के मार्क्स पूछे जा रहे हैं, ट्वेल्थ के मार्क्स पूछे जा रहे हैं, या फिर ग्रेजुएशन के पीजी के मार्क्स पूछे जा रहे हैं। तो एक पैटर्न जो है वो नोटिस किया जाता है इनके द्वारा, पैटर्न देखा जाता है कि भाई पहले एट्टी सिक्स थे, फिर सेवेंटी वन, फिर सिक्सटी नाइन, फिर सिक्सटी फाइव। पहला क्वेश्चन यहीं पे बन के सामने आ जाता है कि भाई आपके जो मार्क्स हैं वो कॉन्स्टेंटली डिक्रीज क्यों, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा आपके मार्क्स के हिसाब से, तो आपको उसका आंसर करना पड़ेगा कि सर क्लास टेंथ तक तो एकेडमिक्स पे ही ज़्यादा फोकस था। मैं जैसे बता सकता हूँ कि क्लास टेन प्लस टू के टाइम में मैंने क्या किया, मैंने बहुत सारी हॉबीज़ जो थी वो परस्यू करना स्टार्ट कर दी, ठीक है। और वो थोड़ा सा टॉपर सिंड्रोम होता है ना, वो भी अंदर था। Topper syndrome generally class tenth के बंदों के अंदर होता है जो अच्छा स्कोर कर लेते हैं, ठीक ठाक स्कोर कर लेते हैं। एटी सिक्स आपको कम लग रहा होगा, लेकिन मेरी क्लास में सबसे ज़्यादा था। तो टॉपर सिंड्रोम जो रहता है वो जनरली आपका क्लास टेंथ के उन बच्चों के अंदर रहता है जो क्लास इलेवंथ में जब जाते हैं तो जो डिफिकल्टी लेवल फेस करते हैं, फिर समझ उनको लगता है कि भाई ये भी हैंडल कर लेंगे, लेकिन वो हैंडल नहीं हो पाता, ठीक है। तो टॉपर सिंड्रोम की वजह से क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ में मार्क्स थोड़े कम हुए, और फिर उसके बाद ग्रेजुएशन और पीजी में तो बहुत सारी और ज़्यादा काम किए। अब आपको यहाँ पर बताना क्या पड़ता है, आपको ये बताना पड़ता है कि कॉन्स्टेंटली डिक्रीज क्यों हुआ। जैसे मैं टेन प्लस टू के लेवल पे बोल दूँ कि मैंने बहुत सारी हॉबीज़ ली, मैंने लिटरेचर को परस्यू करना स्टार्ट कर दिया, मैंने स्पोर्ट्स में भी काफ़ी सारा खेलना स्टार्ट किया, और भी बहुत सारी चीज़ें थी। सिमिलरली ग्रेजुएशन की बात करूँ तो यहाँ पर मैं बहुत सारी चीज़ें गिना सकता हूँ, अभी याद नहीं है, मतलब कि लाइक काफ़ी ज़्यादा को सर्कुलर एक्टिविटीज़ होती है, क्लब्स एक्टिविटीज़ वगैरह होती हैं, उन सब में परस्यू करना स्टार्ट किया। सिमिलरली बिट्स पिलानी की बात भी आ जाएगी कि यहाँ पर भी मैंने बहुत ज़्यादा स्टूडेंट यूनियन के मेंबर के तौर पे, हॉस्टल रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे बहुत ज़्यादा मेरा एक्सपोजर रहा है बाकी सारे इंस्टीट्यूट से, बाकी सारी जगह से, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपका ये आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको बताना है यहाँ पर आपको तो आपसे रीजन नहीं पूछ रहा है कि भाई कॉन्स्टेंटली डिक्रीज क्यों हुए, है ना, हमें उसके बारे में कोई जस्टिफिकेशन नहीं देना है। हमें ये बताना है कि आपने और अच्छे अच्छे काम कौन से किए हैं इस दौरान, आपने और कौन से प्रोडक्टिव वर्क किए हैं। ये प्रोडक्टिव वर्क आपके स्पोर्ट्स में भी हो सकते हैं, आपके को करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी हो सकते हैं, कोई और आपकी नेशनल या इंटरनेशनल या फिर स्टेट लेवल की या किसी और हॉबी में आपकी कोई कॉम्पिटिशन या फिर किसी और चीज़ की आप तैयारी कर रहे थे उसके बारे में भी आप बता सकते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें भी आ सकती हैं। एनडीए वाले बंदे हो सकता है कि भाई एनडीए वाला एंगल भी डाल सकते हैं यहाँ पर, लेकिन एग्जैक्टली सही नहीं रहेगा क्योंकि एनडीए का और क्लास इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस काफ़ी हद तक सेम है, ठीक है। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और ये बाकी सब्जेक्ट्स हैं उनमें तो नंबर अच्छे होने चाहिए। हाँ, हिंदी, इंग्लिश वगैरह में थोड़े कम हो सकते हैं, तो that is वो मेंटेन किया जा सकता है, मैनेज किया जा सकता है कि मैंने आ, इन तीनों सब्जेक्ट्स पे अच्छा अच्छे तरीके से फोकस किया, मैंने एनडीए को क्लियर किया, या फिर ग्रेजुएशन वाले बोल सकते हैं कि भाई CDS पे फोकस दिया, लेकिन CDS इतना टफ नहीं है तो भाई ये वाला रीजन थोड़ा सा नहीं चलेगा, एनडीए वालों के लिए चल सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो जाती है। अब यहाँ से पता क्या चलता है, यहाँ से पता, यहाँ से क्या क्या चीज़ें आईओ आपके बारे में डिड्यूस करता है या साइकोलॉजिस्ट क्या डिड्यूस करता है, तो भाई वो डिड्यूस करते हैं कि भाई आपके मार्क्स की कंसिस्टेंसी जो है वो कैसी रही है, है ना। आपने थ्रू आउट अपने एकेडमिक जो आपके ईयर्स रहे हैं उसमें आपका डिसिप्लिन कैसा रहा है, इसके साथ साथ आपका स्कॉलर नेचर जो रहा है वो किस तरीके का रहा है ना। देखो भाई फौज ट्रेडिशनल माइंडसेट से चलती है। फौज का ये सीधा सा काम है कि खेलना भी है, कूदना भी है, पढ़ाई भी करनी है, सब में एकदम ए ग्रेड लेके आना। तो अगर आपको प्रॉपर रिसोर्सेज अवेलेबल कराए गए, यानी कि आपने अच्छे इंस्टीट्यूट पर पढ़ाई की है, है ना, आपके पूछा जाता है ना piq form में कि भाई फादर की एजुकेशन क्या है, मदर की एजुकेशन क्या है, इनकम कितनी है फैमिली की, उसके बेसिस पे वो डिड्यूस कर लेते हैं कि आपका लिविंग स्टैंडर्ड कैसा होगा, तो मतलब क्या रिसोर्सेज आपको अवेलेबल कराए गए, क्या अपॉर्चुनिटीज जो है ऐसे इंस्टीट्यूट्स में आपको मिली होंगी। केवी में अगर आप गए तो स्पोर्ट्स में अच्छे हो सकते हैं, दूसरी चीज़ों में अच्छे हो सकते हैं। इसी तरीके से आर्मी पब्लिक स्कूल में अगर आप रहे हैं तो फिर आप किस तरीके की चीज़ों को अचीव कर सकते थे। तो उन रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटीज़ के बेसिस पे आपने क्या अचीव किया, ये अचीवमेंट्स आपकी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। प्लस आपके Academics जो है वो तो मैटर करते ही करते हैं, है ना, कि मतलब कि आपकी जो पास्ट परफॉर्मेंस है वो ये बताती है कि आप आपके बारे में फिर आइडिया जनरेट करती है कि भाई आप जो है वो परफॉर्मर रहे थे या फिर आप सिर्फ खाली एम्प्टी वर्ड्स क्रिएट करते हैं, आप सिर्फ खाली बातें देते हैं, है ना। बातें तो कोई भी दे सकता है इंटरव्यूअर के सामने बैठ के, लेकिन रिड्यूस तो वो करेगा ना कि भाई आपने अपनी piq form के हिसाब से जो चीज़ें परफॉर्म की हैं वो एक्चुअली में परफॉर्म की हैं कि नहीं की, ठीक है। तो ये आपका फैक्टर यहाँ से डिड्यूस किया जाता है, इससे पता चलता है आप कितने कंसिस्टेंट रहे हैं, कितने डिसिप्लिन रहे हैं, कितने कमिटेड रहे हैं, स्कॉलर नेचर कैसा आपका रहा है, और अगर स्कॉलर नेचर नहीं भी रहा है तो ऐसी क्या चीज़ें थी जो आपने की, है ना। आपको रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटीज मिल रही है तो आपने क्यों आपने कुछ अचीव नहीं किया। अगर नहीं अचीव किया तो आपको बताना पड़ेगा कि आप स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व थे तो स्पोर्ट्स में अच्छे खासे अचीवमेंट, मतलब अचीवमेंट दिखने चाहिए, या तो आपके स्पोर्ट्स में अच्छे खासे अचीवमेंट होने चाहिए, या फिर किसी और को करिकुलर एक्टिविटीज़ में, लाइक आप ओलंपियाड्स वगैरह क्लियर कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, मूट कोर्ट में जा रहे हैं, फलाने में जा रहे हैं, ठिकाने में जा रहे हैं, हाउस कैप्टन थे, वाइस कैप्टन थे, ऐसे थे वैसे थे, ये सब चीज़ें आपको बतानी पड़ेंगी। मतलब कुछ ना कुछ पॉजिटिव ओ एल क्यूज वहाँ से निकल के सामने आनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट फैक्टर आ जाता है आपका, मैं आपको चीज़ें बताता हूँ अब जीटीओ के पर्सपेक्टिव से। जीटीओ क्या सोचता है आपके बारे में, आपके Academics के बारे में। जीटीओ जनरली जीटीओ स्टार्ट होता है जब आपका कमांड टास्क वगैरह होता है तो आपसे एक छोटा सा इंटरव्यू लेता है, उस इंटरव्यू में आपको जज करता है। लेकिन उसके अलावा कुछ टेक्निकल डिटेल्स जो है जो आपकी पहले ही स्टार्ट हो जाती हैं progressive group task. Progressive group task में क्या होता है कि भाई हमारा जो फिजिक्स का बेसिक फिजिक्स के प्रिंसिपल्स हैं वो अप्लाई होने स्टार्ट हो जाते हैं। भाई मुझे तो आइडिया नहीं था, पहली बारी में मुझे आइडिया नहीं था, मुझे पता ही नहीं था, और मेरा फिजिक्स वगैरह भी इतना अच्छा नहीं, ठीक है। लेकिन जब मैंने देखा कि भाई यहाँ तो बेसिक फिजिक्स के प्रिंसिपल अप्लाई किए जा रहे हैं, हम लीवर का यूज़ कर रहे हैं, हम कैंटिलीवर के प्रिंसिपल्स को यूज़ कर रहे हैं, है ना। हमें पता होगा कि भाई एफर्ट कहाँ पे लगाना है, जैसे कि ये वाला हो गया कि भाई एफर्ट, ये आपका ये एक सिंपल ब्रिज बना लिया ये, ठीक है। ये लेकिन आपका कैंटिलीवर टाइप का बन सकता है कि भाई यहाँ पर आपने लोड डाल दिया, यहाँ एफर्ट लगा लिया, यहाँ पर आपका फलक्रम कौन सा है, आपका लोड कौन सा है, एफर्ट कहाँ पे लगाना है, किस तरीके से उसको स्टॉप करना है, किस तरीके से नॉट्स बांधनी है, है ना। देखो भाई सिंपल से बेसिक प्रिंसिपल आता है ना कि भाई आपको अगर ये आपका कैंटिलीवर अगर आप बना रहे हो तो इस कैंटिलीवर में आपका जो फलक्रम है वो कहाँ पर होगा, है ना, कितना एक्सटेंशन पीछे देना है, वन थर्ड एक्सटेंशन पीछे देना होता है, वहां पर आपको लोड या फिर स्टॉपर की हेल्प से इसको स्टॉप करना पड़ता है। उसके बाद में आप एफर्ट कहाँ पर लगाओगे, तो ये सारे के सारे बेसिक प्रिंसिपल्स आ जाते हैं, है ना। ये सारा का सारा बेसिक प्रिंसिपल्स आपका बेसिक फिजिक्स का आता है, जिसने भी लीवर कैंटिलीवर के बारे में पढ़ा होगा उसको ये समझ में आएगा। तो पढ़ाई की जो आपकी Academics का जो इंपॉर्टेंस है वो यहाँ पर भी देखने को मिलता है। मैं बहुत ज़्यादा प्रोफिशिएंट नहीं था इसमें, जैसा मैंने आपको बताया, मैंने फिर लेकिन एफर्ट्स डाले, इसको मैंने सीखा, समझा। इनिशियली बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज आई, लेकिन फिर पता चला कि भाई हाँ यार मैं इसमें इंप्रूव कर सकता हूँ, इन सबको मैं अच्छे से समझ सकता हूँ। मैंने पढ़ा, सोचा, समझा और इस चीज़ को ओवरकम किया, फिर मेरा जीटीओ जो है काफ़ी हद तक सुधर गया, ठीक है। तो बेसिक फिजिक्स जीटीओ में जो है वो हमारी इस तरीके से भी आ जाती है। नेक्स्ट, अगर हम इंटरव्यूअर की बात करें कि भाई इंटरव्यूअर जो है उसका पर्सपेक्टिव क्या रहता है, तो देखो इंटरव्यूअर में क्या होता है कि सबसे पहले आपको एक चीज़ समझ लेनी है कि चाहे तो आपकी टेक्निकल एंट्री हो, है ना, टेक्निकल एंट्री में आपकी एसएससी टेक या टीजीसी वगैरह जो भी हो, चाहे आपकी CDS की नॉन टेक्निकल वाली एंट्री हो, ये भी हो सकती है, आपकी एनसीसी स्पेशल जो एंट्री है वो भी हो सकती है, आपकी जीएजी यानी कि जैक वाली एंट्री है वो भी हो सकती है। कोई भी एंट्री हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ द एंट्री, आपकी स्ट्रीम के बारे में आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अगर आपने ग्रेजुएशन जो है बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग यानी कि मैकेनिकल, मैं अपना एग्जांपल दूं, वहां से किया है, तो आप ये सोच के तैयार हो जाइए कि भले ही आपकी एनसीसी स्पेशल एंट्री है या फिर आपकी क्या बोलते हैं CDS का नॉन टेक्निकल वाली एंट्री है या फिर आपकी टेक्निकल एंट्री है, तो तो पूछा ही जाएगा, लेकिन आपकी नॉन टेक्निकल है तो भी आपसे पूछा जाएगा कि भाई आपने अपनी ग्रेजुएशन के दौरान क्या किया। ये सिंपल सा क्वेश्चन आपके सामने आता है। अगर आप एनडीए वाला इंटरव्यू देने जा रहे हो तो फिर आपसे पीसीएम या फिर जो भी आपने स्ट्रीम ली है उसके बारे में पूछा जाएगा, बेसिक्स जो आपके रहते हैं वो तो आपसे पूछा ही जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि मैं एक एग्जांपल देता हूँ, बहुत सारे ऐसे इक्विपमेंट होते हैं जो सारी की सारी सर्विसेज में यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि मैं स्पेसिफिकली आर्मी की बात करूँ तो जब मेरा सेकंड या मेरे ख्याल से थर्ड मेरा एसएसबी का अटेम्प्ट था, तो उस टाइम पे एम ट्रिपल सेवन जो आपकी हॉवित्जर्स हैं जो लाई गई थी उस टाइम पे इंडिया में लाई गई थी, उनके बारे में इंटरव्यू ने मुझसे क्वेश्चन पूछा। I was well very well prepared for that. उसने पूछा कि भाई एम ट्रिपल सेवन के बारे में बताओ, तो मैंने बता दिया कि सर इनको पी ए ई सिस्टम से इम्पोर्ट किया गया है, ऐसा है वैसा है फलाना है ढिमाका है, सब कुछ मैंने बता दिया उसके बारे में, ठीक है। इसका बैरल साइज क्या है अब तो मुझे याद भी नहीं है, लेकिन उस टाइम पे सब कुछ याद। फिर उन्होंने क्वेश्चन स्विच किया बोफोर्स के बारे में, तो फिर मैंने बोफोर्स के बारे में भी बता दिया। फिर उन्होंने बोफोर्स से रिलेटेड जो कंट्रोवर्सी है उसके बारे में पूछा, तो उस टाइम पे बोफोर्स से रिलेटेड जो कंट्रोवर्सी थी उसका कुछ Current Affairs में चल रहा था, तो मैंने वो भी बता दिया। लेकिन फिर उन्होंने उसके बाद मुझसे पूछा कि भाई बोफोर्स का वर्किंग मैकेनिज्म कैसा है। थोड़ा बहुत आइडिया मुझे था, थोड़ा बहुत नहीं था, तो मैंने फ्रैंकली उनको बोल दिया sir I am not sure about that. उनका ठीक है कोई बात, लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि किसी भी क्वेश्चन का आंसर अगर आपको इंटरव्यू में नहीं आता है, इंटरव्यू से बाहर निकलिए, चुपचाप जाइए और उस क्वेश्चन के आंसर को ढूंढ निकाल, क्योंकि ये आपसे कॉन्फ्रेंस में पूछा जा सकता है, ठीक है। और मुझसे कॉन्फ्रेंस में पूछा भी गया, उन्होंने बोला mister Tomar please do let me know the question that I asked from you in interview about the working mechanism of Bofors, do you, मैंने उनसे बोला था एक्चुअली कि sir I will find about it, ठीक है। तो उन्होंने उन्होंने बोला कि भाई तुमने पता किया उसके बारे में? मैंने कहा yes sir, it works on the क्या था यार वो एसेंचुएटिंग मैकेनिज्म ऐसे कुछ करके था, मैं भूल गया उसके बारे में। तो मैंने उनको वो फिर वो प्रॉपर एक्सप्लेन किया कि भाई ऐसा ऐसा होता है। अब आप जिस भी फोर्स में जाना चाहते हैं उस फोर्स की बेसिक चीज़ों के अलावा जो आपकी स्ट्रीम रही है उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जैसे कि मैं अपनी स्ट्रीम की बात करूं, मैकेनिकल की बात करूं, तो हमें पता होता है कि रेफ्रिजरेटर जो रहता है वो कैसे वर्क करता है, उसके वर्किंग प्रिंसिपल्स के बारे में हमें पता होता है, एयर कंडीशनिंग यूनिट्स के बारे में हमें पता होता है। मतलब आपके घर में जो होम अप्लायंसेज हैं उनके बारे में नॉर्मली, क्योंकि मैं एक मैकेनिकल इंजीनियर का स्टूडेंट हूँ तो मुझे पता होना चाहिए। आप सीएससी के हैं या फिर दूसरी ब्रांच के हैं तो ज़रूरी नहीं कि आपको पता होना चाहिए। अगर आप सीएससी के हैं तो उससे रिलेटेड जो बेसिक चीज़ें आपके आसपास वाली आती हैं वो आपको पता होनी चाहिए। सिमिलरली इंटरनल कंबशन इंजन की बात करूँ तो इंटरनल कंबशन इंजन के बारे में उन्होंने क्वेश्चंस पूछे कि भाई आपके टू स्ट्रोक इंजन्स कैसे काम करते हैं, फोर स्ट्रोक जो इंजन्स होते हैं वो कैसे काम करते हैं। अब जैसे भाई राहुल भैया हमारे किसी मैकेनिक के पास जाके जो है ये तो दिखावा कर रहे हैं <laughs> लेकिन हम, मैं और मेरा दोस्त, हम लोगों ने क्या किया था, हम इरफान भाई जो थे उनकी दुकान पे जाया करते थे। कॉलेज के बाद में हम लोग उनके पास पहुंच जाया करते थे और इस तरह उनकी दुकान पे, उनकी दुकान खुली थी, छोटी सी भाई टपरी टाइप की थी, उसके बाहर उनका पूरा ऐसे सिस्टम बना हुआ था, तो बहुत सारे इंजन वगैरह उनके पास खुले रखते थे। तो हम लोग जाते थे और वहाँ पर स्कूटर्स के जो इंजन्स हैं, बाइक्स के इंजन्स हैं, उनको हम लिटरली पूरा ए टू जेड एग्जामिन किया करते थे, क्योंकि कॉलेज इतना बड़ा नहीं था कि भाई आपको डेली नए नए इंजन्स ला के वो दिखाएं, उनको खोल के बताएं कि भाई ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, ठीक है। तो वही इरफान भाई की टेक्नोलॉजी की सॉरी टर्मिनोलॉजी में हमने इन पूरे इंजन्स को खोल के देखा, उनको साफ सूफ करते थे, सब कुछ करते थे, पूरे हाथ गंदे हो जाते थे तेल से। तो बड़ी गर्मी से बैठ के तकरीबन पंद्रह बीस दिन तक हम आराम से उनके पास गए, डेली एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे हम जाते थे। बदले में हमने उनको एमीटर और बाकी जो आपके कुछ छोटे मोटे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज़ किए जाते हैं उनकी वर्किंग के बारे में अच्छे से थोड़ा समझाया। तो एक लेन देन था भाई हमारे उनके बीच में था, कुछ मॉनेटरी इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं था, बट सिंपल सी बात ये थी कि भाई मैं और आ, मतलब मैं और आदित्य और वो आपस में ज्ञान का आदान प्रदान कर रहे थे। तो हमने ये चीज़ लिटरली सीखी। अब क्योंकि हमने ये चीज़ लिटरली सीखी तो मैं इसका प्रॉपर आंसर आईसी इंजन के बारे में देने के लिए सक्षम था कि भाई टू स्ट्रोक कैसे वर्क करता है, पिस्टन कैसे मूव करता है, पिस्टन रिंग्स का क्या रोल रहता है, है ना, ये जो कॉइल्स होते हैं इनका क्या रोल रहता है, ये सब कुछ हम बताने में सक्षम, ठीक है। तो ये अच्छे तरीके से बताया, मतलब कि सीधी सी बात थी कि थ्योरी के अलावा जो भी चीज़ें रिक्वायर्ड थी प्रैक्टिकल में बताने के लिए, वो बताने के लिए मैं अडेप्ट कर चुका था। अब जैसे अगर हम एयरफोर्स की बात करें, है ना, तो एक बहुत बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस आ जाते हैं कि कोई प्लेन है वो कैसे फ्लाई करता है, थ्रस्ट और ड्रैग कैसे काम करता है, लिफ्ट और वेट कैसे काम करता है, ये जो आपके बॉयज होते हैं जो नेवी में यूज किए जाते हैं, प्लस सोनार कैसे काम करता है, है ना। यहाँ पर अगर आप जाओगे तो आपसे पूछा जाएगा भाई बर्नौली प्रिंसिपल जो है वो किसी शिप को फ्लोट करने में कैसे हेल्प करता है, बर्नौली प्रिंसिपल आपसे पूछा जा सकता है। मतलब ये सारी की सारी जो चीज़ें होती हैं ये आपसे पूछी जाती हैं, पूछी जा सकती है, है ना। मतलब आप, आपको देखो दो चीज़ें ख्याल रखनी। पहली बात तो ये कि आप जिस भी सर्विस के लिए जा रहे हो, फॉर एग्जांपल आर्मी, नेवी या फिर आप एयरफोर्स, जिस भी सर्विस के लिए आप जा रहे हो उसके बेसिक जो आपके मशीन्स हैं, जो मैकेनिज्म है, कोशिश कीजिए कि उनके बारे में आप एक बेसिक आइडिया लेके जाओ। बहुत डिटेल नहीं, लेकिन एक बेसिक आइडिया, वर्किंग कैसे होती है, सबमरीन कैसे वर्क करती है, है ना, वो सब पूरा प्रोसेस आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा जो आपकी स्ट्रीम रही है, आपको अपनी स्ट्रीम के बारे में पता होना चाहिए कि आपने क्या पढ़ाई की, तीन से लेकर चार साल तक आपने कहाँ टाइम दिया है, क्योंकि अगर आपसे बेसिक क्वेश्चन आपकी स्ट्रीम के बारे में पूछे जाएंगे और आप उनका आंसर नहीं दे पाओगे तो साफ साफ पता चलेगा इंटरव्यूअर को कि इस बंदे ने तीन से चार साल जो अपने एकेडमिक ईयर्स है वो उसने किए हैं वेस्ट, घर वालों का पैसा वेस्ट किया है, तीन से चार साल वेस्ट किए हैं। तो आर्मी की अगर हम टर्मिनोलॉजी में देखें तो आप सबको पता है कि भाई समझ में आ जाएगा उनको कि भाई ये बंदा तो हमारा चार्ली काट रहा है, ठीक है। तो ये बंदा क्योंकि हमारा चार्ली काटने जा रहा है तो फिर इंटरव्यूअर जो है वो चीज़ आराम से पकड़ लेगा, समझ में आ जाएगा यार उसको कि भाई तुम एग्जैक्टली क्या कर रहे हो, ठीक है। तो ये सब बेसिक प्रिंसिपल्स थे। मतलब कि देखो सीधी सी बात जो होती है वो ये कि जब आपको चीज़ें पता होती है, जब आपको नॉलेज होती है, तो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो झलकता है। यानी कि बंदा आपसे पूछेगा, आप उसको इन्फॉर्मेशन जब देना स्टार्ट करेंगे तो आप रुकेंगे नहीं, आप उस इन्फॉर्मेशन को देते जाएंगे। अगर कोई आपसे टू स्ट्रोक इंजन के बारे में पूछ रहा है, आईसी इंजन के बारे में पूछ रहा है, फ्लूइड मैकेनिक्स के बारे में पूछ रहा है, या फिर जो भी आपका कंसर्निंग प्रिंसिपल है, सोनार है, सबमरीन की वर्किंग है, शिप है, प्लेन्स की जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है, ये सब के बारे में पूछ रहा है, तो आप उसको बताएंगे। जितना ज़्यादा हो सकता है आप उसको बताएंगे, ताकि उसको मतलब कि क्योंकि आपके पास वो कॉन्फिडेंस है ना, आपके पास वो नॉलेज है, तो वो नॉलेज ऑटोमेटिकली फ्लो होकर बाहर जाएगी। मतलब कि अगर आपके पास नॉलेज नहीं होगी तो आप स्टैमर करेंगे, आप बीच में अटकेंगे, चीज़ों को याद करने की कोशिश करेंगे। लेकिन कॉन्फिडेंस आपका किससे दिखेगा कि भाई जिस स्ट्रीम की आपने पढ़ाई की है उसके बेसिक प्रिंसिपल्स आपको क्लियर हैं, उसके जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं उनके बारे में आपको पता है, है ना। सिमिलरली अगर आपने फॉर एग्जांपल एनसीसी वगैरह किया है, आपका एक एडेड बेनिफिट है, तो एनसीसी स्पेशल एंट्री में जा रहे हैं तो आपके जितने भी कोर्सेज रहे हैं, जितनी भी बेसिक चीज़ें रही हैं, जो भी एनसीसी में आपको सिखाया जाता है वो सब भी आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आपको पता होना चाहिए, है ना। अगर आप एनडीए का एसएसबी देने के लिए जा रहे हैं तो फिर आपने क्लास इलेवेंथ में और ट्वेल्थ में आपके एकेडमिक्स के साथ साथ आपने जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उनके जो वर्किंग प्रिंसिपल्स होते हैं जो उनके बारे में पता होना चाहिए, यानी कि रियल लाइफ एप्लीकेशंस के बारे में आपको पता होना ही चाहिए। ये बहुत बेसिक सी चीज़ थी, इसमें फर्दर मेरे ख्याल से एक्सप्लेन करने वाला कुछ भी नहीं है। जो भी अंडरलाइंग प्रिंसिपल्स थे वो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिए, ठीक है। सबसे लास्ट में CDS 1 2025 का बैच स्टार्ट हो चुका है, एक दिन उसको बीत चुका है, हमने लाइव क्लासेस स्टार्ट कर ली हैं, ठीक है, बसंतर वन बैच की। अगर आपको एनरोल करना हो तो eight eight three nine nine six one one five eight में आप डीएम कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और इस बैच के लिए एनरोल कर सकते हैं। बाकी सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, रेस्ट आप लोगों को पता ही है। एंड uh, बस इतना ही, छोटा सा टॉपिक था और इसमें कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करने वाला था नहीं। इसकी इंपॉर्टेंस को समझना और Academics पे अच्छे खासे तरीके से ध्यान देना। जो भी क्वेश्चंस और ज़्यादा इसमें से उठ सकते हैं, अगर आपको लगता है कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन आपका इस टॉपिक के बारे में है जिसको इस वीडियो में आंसर नहीं किया गया, then please feel free to ask this this question, particular question in the comment section. I will try my best to answer this. बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद टू यू ऑल।